Hello, welcome back to my channel. आ गई हूँ आपके लिए एक और नया सा वीडियो लेके, जो कि है बहुत ही अच्छा और बिल्कुल सिंपल। मैं बिल्कुल सिंपल इसलिए बोलती हूँ कि आपको अच्छे से, आप अच्छे से खुद बना पाएँ, तो सिंपल ही बनाती हूँ। मैं इसको बहुत सारे तरीक़ों से भी हर चीज़ को बना सकती हूँ, लेकिन मैं आपके लिए जब मैं वीडियो बना रही हूँ तो आपके लिए बना रही हूँ, आपको सिखाने के लिए बना रही हूँ, क्योंकि मुझे जो आइडिया है तो आपके साथ वो शेयर करूँ। जो अगर मुझे कुछ आ, मैंने कुछ सीखा है या फिर मैं कुछ बना रही हूँ तो मैं चाहती हूँ आप सब भी ये वीडियो देख के बनाएं। तो इसलिए मैं बोलती हूँ हमेशा कि मैं हमेशा सिंपल और बेसिक से चीज़, मतलब जो सिलाई है बेसिक रखती हूँ, उसको स्टेप जो होते हैं उसके बेसिक रखती हूँ, ताकि आपको अच्छे से समझ आ सके और आप बना सकें। और मुझे सबसे ज़्यादा खुशी तभी होगी कि आप अगर मेरा वीडियो देख के आप खुद ट्राई करेंगे, खुद बनाएंगे। तो इसीलिए मैं सिंपल चीज़ों को सिंपल ही रखना ज़्यादा पसंद करती हूँ कि आपको अच्छे से, आपको सिलाई नहीं करनी आती है तो भी आप अपने घर में पुरानी बची हुई चीज़ों से या कपड़ों से, है ना, वेस्ट मटेरियल से अपने ideas और अच्छे से यूज़ करके इनको अच्छे से बना पाएँ। तो मैं एक आइडिया देती हूँ, उसमें आप अपना अपना कुछ चॉइस डाल के, आप अपने कुछ ideas डाल के उसको और अच्छा और ब्यूटीफुल उस चीज़ को बना सकते हैं। तो आपके लिए आज एक और मैं नई वीडियो लेके आ गई हूँ, जो कि है एक ये जो होती है ना शेल्फ़ का, शेल्फ़ पे बिछाने के लिए ये जो पीस आते हैं, ये वो है रोल आते हैं ना, शेल्फ़ रोल, शेल्फ़ पे बिछाने के लिए या किचन में, किचन की शेल्फ़ में बिछाते हैं, या हम वार्डरोब जो अलमारी होती है वहाँ पे बिछाते हैं। तो उसमें से ये बचा हुआ दो पीस हैं और उसके लिए मैंने एक ये पुरानी ज़िप ली है। तो चलो बनाना शुरू करते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक ज़रूर करके जाना जी।
तो ये दो पीस हैं, जैसे कि आ, मैं आपको मेज़रमेंट करके दिखा देती हूँ कितना है। वैसे जितना भी आपके पास हो अवेलेबल उतना आप बना सकते हैं, छोटा या बड़ा। एक तो 11 इंच है, एक साइड से 10 इंच है। ये कोई ऐसा मैंने मेज़रमेंट करके नहीं लिया था, बस जितने ये एक ही पीस था उसको मैंने ऐसे काट काट कर दिया था बीच में से, तो ये दो पीस बन गए। तो इधर उधर से जो भी एक्स्ट्रा है, छोटा बड़ा है, उसको ऐसे कट कर देंगे और उसके बाद आ, इस मैं इस पे ज़िप लगाऊंगी। तो ये बहुत आसान है और बहुत आसानी से ये बन जाता है। अभी देखना, ये ज़िप, ये भी मैंने पुरानी ज़िप ली है, उसी का यूज़ कर रही हूँ। तो बहुत ही आसानी से और बहुत ही जल्दी ये बन जाता है। और इस तरीके के आप छोटे-छोटे पाउच, बड़े पर्स, जैसे भी आपके पास जितना भी ये शेल्फ़ मैट हो उस हिसाब से आप बना सकते हैं। तो ये बहुत ही अच्छा लगता है, ऐसा लगता है कि आपने रेडीमेड लिया है। तो ज़िप को ऑपोजिट साइड मतलब कि जो ये जो मैंने लिया है पेपर उसके सीधी साइड में ज़िप को सीधी साइड रखा, इस तरीके से सिलाई लगा के इसको ऐसे घुमा दिया। देखो दोनों साइड से सीधा हो गया। अब इसी तरीके से ये वाला पार्ट भी जो है इसके साथ ऐसे अटैच कर देना है। बस अटैच करते टाइम ये थोड़ा ध्यान रखना है कि दोनों पीसेस एक बराबर हों। तो इसी तरीके से इसको भी स्टिच कर देंगे ऐसे। और उसके बाद ये देखो ऐसे ये आ गया, ठीक है। तो बहुत आसान है, इसके ऊपर यहाँ पे टॉप स्टिच लगा देंगे। तो ना थोड़ा जा अगर ये आपके पास ये जो पीस होगा अगर थोड़ा सा ऐसा फटने वाला होगा तो ना सिलाई का टांका थोड़ा बड़ा रखिए, तो छोटा टांका मत लगाइए, बड़ा टांका रखिए और फिर बहुत आसानी से ये सिल जाता है। और इस तरीके से ये देखो स्टिच हो गया। अब तो थोड़ा सा बचा है बस, ये फटाफट से बन जाता है, इसमें कोई बहुत ज़्यादा झंझट नहीं है, आप आराम से इसको बना सकते हैं। देखो इस तरीके से इसको पहले मैच करके देख रही हूँ मैं कि आ, मतलब सिलाई भी लगानी है साइड में, इसलिए तो इसको ऐसे सेट कर लेना है, ऐसे ज़िप को भी अच्छे से सेट कर लेना है और फिर इसके ती, तीनों साइड सिलाई लगा देनी है। चार चौथी साइड तो ज़िप है, बाकी की जो तीन साइड बची हैं वहाँ पे ज़िप लगा आ, मतलब सॉरी सिलाई लगा देनी है। और जो बाकी की एक्स्ट्रा बची हुई ज़िप है ना उसको कट कर देंगे। मैंने यहाँ से ही टर्न ले लिया, देखो आप देख सकते हैं ना नीचे था उसके पीस, लेकिन क्या हुआ कि एक एक पीस नीचे का जो थोड़ा सा छोटा था तो फिर इसलिए मैंने यहाँ से ऐसे घुमा दिया इसको। तो उसके बाद बस सिंपल सिलाई है, इस तरीके से सिलाई लगाते जाना है और यहाँ पे आके यहाँ से सिलाई शुरू करनी है और यहाँ पे ख़त्म करनी है। दोनों जगह पे इस तरीके से ना मशीन को घुमाते हुए यहाँ पे पक्का करना है। तो उसके बाद ये जो एक्स्ट्रा फैब्रिक हो या जो भी हो मतलब या फिर ज़िप हो, इसको कट कर देंगे ऐसे। तो ये हो गया। उसके बाद जितने ये जो मैंने बताया था ना सिलाई लगाने के टाइम पे थोड़ा सा एक्स्ट्रा था, वो भी मैंने अभी कट किया है। अभी मैं आपको सीधा करके बताती हूँ। यहाँ पे ना मैं भूल गई थी एक इसको थोड़ा सा छोटा सा ना हैंडल लगाना था, तो वो मैंने फिर बाद में लगाया। तो पहले आपको सीधा करके दिखाती हूँ, उसके बाद हैंडल लगाते हैं। तो फिर आ, मतलब जब ये लास्ट वाली लास्ट वाली सिलाई लगानी है ना, मतलब साइड वाली, उसी टाइम पे ही वो हैंडल को अटैच करना होता है। और वैसे ऑप्शनल है, नहीं भी लगाना चाहते तो छोड़ सकते हैं। अभी मैं आपको बता देती हूँ अगर हैंडल लगाना है तो कैसे लगाना है। तो ये कुछ दस इंच की लंबाई और ढाई इंच की चौड़ाई में ये मैंने एक पीस ले लिया है इसी का ही। इसको दोनों साइड से ऐसे फोल्ड करके जितनी चौड़ाई में आपको ये हैंडल बनाना है उतनी चौड़ाई में ऐसे रख के इसके ऊपर सिलाई लगा देनी है।
तो इसकी लंबाई भी आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो इस तरीके से इसको ऐसे फिर डबल फोल्ड कर लिया। अब इसकी ज़िप खोल के ना यहाँ पे थोड़ा सा उधेड़ लेंगे सिलाई, क्योंकि मैंने पहले लगाना था, सिलाई लगाने से पहले इसको लगाना चाहिए था, लेकिन मैं भूल गई थी। तो फिर बाद में अभी इसका हैंडल बना के अब लगाया। तो यहाँ से बस जितना हैंडल लगाने की ज़रूरत है, बस उतनी थोड़ी सी मैंने सिलाई यहाँ पे उधेड़ ली है और इस तरीके से ऐसे। अब यहाँ तो इसको ऐसे फोल्ड करके ये जो बंद वाली साइड है, ये अंदर की साइड आनी चाहिए ऐसे सीधी साइड में। या तो इधर से ऐसे डाल सकते हैं या फिर यहाँ जिप खोल के इसके अंदर से दो सिरे जहाँ पे हमको सिलाई लगानी है वो इधर से ऐसे निकाल सकते हैं इस तरीके से। तो इसके ऊपर सिलाई आएगी ये वाला जो खुला वाला पार्ट है, ठीक है। इसको यहाँ पे ऐसे सेट करके यहाँ पे सिलाई लगा देंगे। तो सिलाई थोड़ी सी एक दो बार ऐसे घुमा देंगे ताकि पक्की सिलाई लग जाए यहाँ पे। तो फिर जो एक्स्ट्रा अंदर अगर होगा तो उसको कट कर देना और इसको फिर सीधा कर लेना। ये देखो, ये पाउच बन के रेडी है। ये आपके बहुत काम आने वाली चीज़ है।
तो आप देख सकते हैं कि मैंने ये कितना सुंदर सा एक पाउच बना लिया है। वैसे इसको आप डॉक्यूमेंट रखने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, अपने ज़रूरी डॉक्यूमेंट जो छोटे छोटे होते हैं, कार्ड वगैरह वो रख सकते हैं, है ना। और इसके अलावा आप कॉस्मेटिक्स या या मेडिसिन या फिर किसी भी यूज़ में जो भी आपके यूज़ में आ सके। और आप इस तरीके से जो शेल्फ़ के रोल होते हैं उनसे बचे हुए रोल से आप ये बना सकते हैं। देखो कितना सुंदर बना है, जिप भी लगा दी और बहुत ही अच्छा बना है। और ये हैंडल भी लगा दिया मैंने इसको, ऑप्शनल है, नहीं भी लगाना चाहते तो छोड़ सकते हैं। तो इसको बनाइएगा ज़रूर और मुझे कमेंट में बताइएगा कि आपने बनाया है तो आपको ये कैसा लगा आइडिया मेरा। वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा ये तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करके जाना। मैं मिलती हूँ आपको एक और नई वीडियो के साथ। Thank you for watching.